सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Bharat petroleum corporation limited BPCL, इसने अपने क्वार्टर फोर के नंबर डिस्क्लोज कर दिए हैं और साथ में आपको पता होगा अभी बोनस के रिगार्डिंग भी कंपनी की तरफ से अपडेट आ गई है। तो चलिए देखते हैं बोनस की अगर बात करें तो कंपनी वन is to one में, ठीक है, वन रेशो वन में अगर आपके पास एक शेयर तो आपको उसके ऊपर एक शेयर फ्री मिलेगा बोनस के रूप में। ये जो अभी कंपनी की तरफ से अनाउंस हुआ और इसकी जो रिकॉर्ड डेट है वो भी तय कर दी गई है बाईस जून, ठीक है, बाईस जून इसकी रिकॉर्ड डेट है, ठीक है। तो ये हो गया कंपनी की तरफ से बोनस के ऊपर। उसके बाद डिविडेंड की अगर बात करें तो फाइनल डिविडेंड कंपनी ने अनाउंस किया है भाई इक्कीस रुपये। जी हाँ, इक्कीस रुपये कंपनी फाइनल डिविडेंड आपको देगी, ये कंपनी की तरफ से अपडेट आई है। तो चलिए भाई अब देखते हैं डिटेल में। ये तो डिविडेंड वगैरह हो गया, अब आगे क्या है, कुछ मोमेंटम स्टॉक के बनेंगे कल के दिन इस रिजल्ट्स के हिसाब से क्या तेज़ी बनेगी या फिर स्टॉक ये ऊपर से टूट सकता है। तो यहाँ पर देखोगे कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखेंगे, all figure in rupees crore में दे रखी है, क्वार्टर एंडेड यहाँ पर और यहाँ पर आपको ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। सीक्वेंस सेम है जो पीछे रिजल्ट्स में देखने को मिले। यहाँ पर टोटल इनकम, तो टोटल इनकम जो आपके बार हमें देखने मिले अदर इनकम वगैरह इंक्लूड होकर एक लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे करोड़ की, जबकि प्रीवियस में क्या थी भी एक लाख तीस हज़ार चार सौ पिचहत्तर करोड़ की और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक लाख तैंतीस हज़ार नौ सौ दो करोड़ की। ईयर टू ईयर इसकी जो इनकम है वो टूटी है, but quarter to quarter income में जंप रहा है। ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में भी आप लोग देखोगे इनकम हमें टूटते हुए नजर आई है भाई। उसके बाद देखोगे एक्सपेंसेस यानी जो खर्चे रहे हैं, तो टोटल एक्सपेंस अब की बार कैसे है भाई एक लाख पच्चीस हज़ार छः सौ अठारह करोड़ के, एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस करोड़ के प्रीवियस क्वार्टर में थे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक लाख पच्चीस हज़ार सतासी करोड़ के। ईयर टू ईयर एक्सपेंस में जंप है, but quarter to quarter expense भी इसके टूटे हैं। और अब की बार जो रिवेन्यू है वो एक्सपेंस से फिर ज़्यादा है, मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है। कितना प्रॉफिट है चलिए देखते हैं। Net profit for the period अगर बात करें तो अब की बार जो प्रॉफिट है वह चार हज़ार सात सौ नवासी करोड़ का, जबकि प्रीवियस में तीन हज़ार एक सौ इक्यासी था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में छः हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ है। देखा जाए तो ईयर टू ईयर बेसिस पर इसके रिवेन्यू भी टूटे हैं, प्रॉफिट्स भी टूटे हैं। सेम आप लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर प्रॉफिट्स में भी जंप है, रिवेन्यू में भी जंप है, यानी कि क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पर रिजल्ट्स ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रिजल्ट्स में थोड़ा सा हमें नेगेटिव मोमेंटम से देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद आप लोग देखोगे इसके जो अर्निंग पर शेयर है यानी कि ईपीएस वगैरह है वो यहाँ पर देखोगे बाईस रुपये पैंतालीस पैसे, प्रीवियस में चौदह रुपये चौरानवे था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में बत्तीस रुपये छब्बीस पैसे था। उसके बाद आप ये सेल्स ग्रोथ वगैरह है वो नीचे में आपको देखने को मिल जाएगी भी, सेल्स ग्रोथ आपकी बार प्रीवियस के मुकाबले इंक्रीज हुई है। तो चलिए और अब हम देखते हैं भी इसके आगे के कैसे हो सकते हैं लेवल वगैरह मार्केट एस्टिमेट को देखते हुए। तो यहाँ पर आप लोग देखो जो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन से एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स थे वो कैसे आए हैं। जैसा कि देखा जाए कि जो रिवेन्यू एक्सपेक्ट किया जा रहा था, ठीक है, वो था भी छब्बीस रुपये अस्सी पैसे, आया कितना बाईस रुपये पैंतालीस पैसे। तो यहाँ पर रिवेन्यू ईपीएस के मामले में बीट हुआ है। और उसके बाद आप लोग देखोगे भी एक्सपेक्टेड जो इसका रिवेन्यू है वो क्या था भाई, एक लाख दस हज़ार, एक लाख बत्तीस हज़ार आया है, यानी कि रिवेन्यू के मामले में तो बीट हुआ है, लेकिन जो अर्निंग पर शेयर है इसके मामले में यहाँ पर ये फिसलते हुए नजर आया भाई, तो इसका असर हमें नेगेटिव स्टॉक के ऊपर आते हुए नजर आ सकता है। और बाकी देखेंगे भी सेम पीछे था, रिवेन्यू तो ठीक था लेकिन ईपीएस टूटा, अब की बार भी ईपीएस फिर टूटा है, रिवेन्यू ठीक है, साथ में बोनस और डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई वो मैंने आपको बता दी है। कमेंट में जरूर बताना भी रिजल्ट्स का असर कैसा होगा। And thank you for watching the video.